दोस्तों, अगर आप लेना चाहते हो लो सैलरी पर बड़ी लोन अमाउंट का पर्सनल लोन, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आज हम ऐसी कंपनी के बारे में बात करेंगे जहां से अगर आपकी सैलरी पंद्रह हजार भी है तो भी आप बड़ी अमाउंट का लोन बहुत ही लो इंटरेस्ट पर ले सकते हो। और दोस्तों, एक कंपनी की सबसे अच्छी बात यह है कि आप यहाँ पर व्हाट्सएप के थ्रू भी लोन ले सकते हो। तो ये कौन सी कंपनी है और किस तरीके से लोन प्रोवाइड करती है, ये सारा कुछ जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक। सो नमस्कार दोस्तों, jaggugyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना, और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरह के नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, आज हम जिस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं उसका नाम है tata capital. आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी, वहां पर क्लिक करोगे तो आप tata capital के ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। दोस्तों, tata capital बहुत सारे लोन प्रोवाइड करती है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ से आप पर्सनल लोन ले सकते हो, होम लोन ले सकते हो, प्री अप्रूव ऑफर्स है, बिजनेस लोन ले सकते हो, टू व्हीलर लोन ले सकते हो, लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी ले सकते हो, माइक्रो फाइनेंस का भी यूज कर सकते हो आप, क्रेडिट कार्ड भी ले सकते हो आप, वेल्थ मैनेजमेंट भी कर सकते हो यहाँ से आप। इसके अलावा आप कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पे बाय करना चाहते हो, जैसे कि टीवी, फ्रिज, एसी वगैरह, तो यहाँ से आप कंज्यूमर ड्यूरेबल लोन ले सकते हो और यहाँ से आप इंश्योरेंस भी करवा सकते हो। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम पर्सनल लोन के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर दोस्तों हमें पर्सनल लोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों, जैसे ही पर्सनल लोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको पर्सनल लोन ईएमआई कैलकुलेटर दिख जाएगा, जहां से आप लोन अमाउंट, इंटरेस्ट रेट और टेन्योर सिलेक्ट करके अपना ईएमआई पता कर सकते हो। यानी कि आप यहां से कैलकुलेट करके पता कर सकते हो कि आप कितनी लोन अमाउंट, कितना इंटरेस्ट पर कितना महीनों के लिए लेते हो, तो आपको कितना ईएमआई हर महीने पे करना होता है। तो इस तरीके से अगर आप यहाँ पर एक लाख रुपया के लोन लेते हो ten point ninety nine percent interest पर चौबीस महीने के लिए, तो आपको चार हजार छह सौ साठ रुपया एवरी मंथ ईएमआई पे करना रहेगा। तो इस तरीके से आपके लोन अमाउंट को यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर बताया है कि what is a personal loan, यानी कि पर्सनल लोन क्या है। तो यहाँ पर ऐसा कुछ बताया है कि पर्सनल लोन आपकी इमरजेंसी के समय में काम आ सकती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऐसा कुछ इन्होंने बताया है। उसके बाद दोस्तों थोड़ा और नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर बताया है कि वो can take a personal loan, यानी कि पर्सनल लोन कौन ले सकता है। तो अगर आप एक सैलरी पर्सन हो तो भी आप पर्सनल लोन ले सकते हो यहाँ से, जिसमें आपकी पंद्रह हजार रुपया सैलरी होनी चाहिए और आपके पास केवाईसी डॉक्यूमेंट जैसे कि आपका इनकम प्रूफ होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आप अगर स्टूडेंट हो तो भी यहाँ से आप लोन ले सकते हो। उसके अलावा दोस्तों अगर आप रिटायर्ड इंडिविजुअल हो तो भी आप यहाँ से पर्सनल लोन ले सकते हो। उसके बाद दोस्तों नीचे थोड़ा स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर बताया है कि आपको ये पर्सनल लोन को अप्लाई कैसे करना है। तो यहाँ पर कुछ स्टेप बताया है, जिसमें स्टेप वन में बताया है कि एंटर डिटेल, जिसमें आपको अपना नाम एंटर करना है, मोबाइल नंबर एंटर करना है और आधार कार्ड वेरीफाई कराना है। तो आधार कार्ड के हिसाब से आपका सिबिल स्कोर चेक होगा और अगर आप एलिजिबल होगे तो आपको एक लोन अमाउंट मिल जाएगी। उसके बाद दूसरे स्टेप में बताया है कि आपको यहाँ पर जितनी भी लोन अमाउंट मिली होगी उसमें से आप जितनी लोन अमाउंट लेना चाहते हो वो लोन अमाउंट सिलेक्ट करनी है, उसका टेन्योर सिलेक्ट करना है। उसके बाद तीसरे स्टेप में बताया है कि पर्सनल डिटेल, जिसमें आपको अपनी पर्सनल डिटेल और बैंकिंग डिटेल एंटर करनी है। उसके बाद फोर्थ स्टेप में बताया है कि set up your EMI date, यानी कि आपको ईएमआई डेट यहाँ पर सेट करना होगा, जिससे कि आपका हर महीने का ईएमआई आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक कटता रहे। तो इसके लिए यहाँ पर आपको ईएमआई डेट सेट करना होगा।
और लास्ट और सिक्स स्टेप में बताया है कि Instant Persnal Loan disbursement. उसके बाद आपका इमीडिएट एक्सेप्ट हो जाता है और आपके लोन की सारी डिटेल वेरीफाई हो जाती है, तो आपको लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में डिसबर्स की जाती है। तो ये छह स्टेप में यहाँ से आप लोन ले सकते हो। तो अगर दोस्तों यहाँ पर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ से आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। लेकिन उससे पहले यहाँ पर हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं कि ये लोन लेने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, जिसमें यहाँ पर बताया है कि नीचे कुछ क्राइटेरिया बताया है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर बताया है कि आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बहुत सारे प्रकार से तय होता है, जिसमें आपकी उम्र हो गई, आपकी सैलरी हो गई, आपका सिबिल स्कोर हो गया, आपका प्रोफेशनल एक्सपीरियंस हो गया, ऐसे बहुत सारे प्रकार से आपका क्राइटेरिया तय होता है। तो दोस्तों यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में अगर आप एक सैलरीड पर्सन हो तो आपकी उम्र मिनिमम 22 ईयर से 58 ईयर के बीच होनी चाहिए, आपकी मिनिमम सैलरी पंद्रह हजार रुपया होनी चाहिए और आप जिस भी कंपनी में काम करते हो उस कंपनी में एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको। उसके अलावा दोस्तों अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉय हो तो यहाँ पर बताया है कि आपकी मंथली इनकम पंद्रह हजार रुपया होनी चाहिए, आपकी मिनिमम उम्र यहाँ पर भी 22 ईयर से 58 ईयर के बीच होनी चाहिए और आपका कारोबार भी वन ईयर पुराना होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन की बात कर लेते हैं कि इस पर्सनल लोन लेने के लिए हमें कौन से कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको एक फोटो आइडेंटिटी प्रूफ डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, उसके बाद इनकम प्रूफ डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी, अगर आप सैलरी पर्सन हो तो सैलरी स्लिप की जरूरत पड़ेगी, एड्रेस प्रूफ डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी और अगर आप सैलरी पर्सन हो तो एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ेगी आपको यहाँ पर। अब दोस्तों इस लोन को ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा अप्लाई नाउ, तो सिंपली उस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही अप्लाई नाउ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा, जिसमें अगर आप एक न्यू यूजर हो तो आपको ये नीचे दिए गए फॉर्म फिलअप करना है। अगर आप एग्जिस्टिंग कस्टमर हो यानी कि आप यहाँ पर पहले लोन ले चुके हो या आपकी लोन यहाँ पर चल रही है तो उसके लिए यहाँ पर आपको दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट करना है और यहाँ से आप अपने लोन को ट्रैक भी कर सकते हो। तो दोस्तों आप एक न्यू कस्टमर हो तो आपको यहाँ पर एक मोबाइल नंबर एंटर करना है, उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर आपको एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पैन कार्ड नंबर एंटर करना है, यहाँ पर आपका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करना है, जो पैन कार्ड में हो सेम उसी तरीके से। यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, यहाँ पर आपका जेंडर सिलेक्ट करना है। उसके बाद थोड़ा नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर आपके एरिया का पिन कोड नंबर एंटर करना है और यहाँ पर आपकी सिटी एंटर करनी है। उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों कंटिन्यू करने के बाद आपकी एम्प्लॉयमेंट डिटेल पूछी जाएगी, ये सारा कुछ वेरिफिकेशन हो जाता है तो आपको एक लोन अमाउंट मिल जाएगी। उसके बाद उस लोन अमाउंट में से जितनी लोन अमाउंट आप लेना चाहते हो उसे सिलेक्ट करना है, टेन्योर सिलेक्ट करना है और आपको ई मैंडेट करना होगा। आप नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड से यहाँ पर ई मैंडेट कर सकते हो। ई मैंडेट करने के बाद आपका ई मैंडेट सेटअप हो जाता है तो आपकी लोन आपके बैंक अकाउंट में डिस्बर्स की जाती है। तो दोस्तों इस तरीके से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा भी एक और तरीका है दोस्तों इस लोन अप्लाई करने के लिए। इसके लिए आप यहाँ पर ऊपर आओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा कि अप्लाई ऑन व्हाट्सएप, यानी कि आप ऑनलाइन अप्लाई करना नहीं चाहते तो आप व्हाट्सएप पर सेट करके भी अप्लाई कर सकते हो। तो आप व्हाट्सएप से अप्लाई करना चाहते हो इस लोन को तो सिंपली यहाँ पर अप्लाई ऑन व्हाट्सएप पर क्लिक करना है तो आपको रीडायरेक्ट कर देगा डायरेक्ट अपने व्हाट्सएप पर। यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से स्क्रीन आएगी।
यहाँ पर नीचे दोस्तों आपको एक ऑटो में टाइप किया हुआ मैसेज मिलेगा जिसमें बताया हुआ है कि hi I want to apply to Tata Capital personal loan. तो सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपको इस एरो पर क्लिक करके इस मैसेज को सेंड करना है। तो जैसे ही दोस्तों इस मैसेज को सेंड करते हो तो आपको ऑटोमेटिक सामने से एक मैसेज आ जाएगा कि आप tata capital से क्या सर्विस लेना चाहते हो। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ पांच ऑप्शन दिया हुआ है जिसमें है सेल्फ सर्विस लेना चाहते हो, यहाँ से आप अप्लाई फॉर पर्सनल लोन लेना चाहते हो, क्विक पे करना चाहते हो, प्री अप्रूव पर्सनल लोन लेना चाहते हो या लोकेट यस करना चाहते हो। तो इनमें से जो भी सर्विस आप लेना चाहते हो वो नंबर यहाँ पर आपको टाइप करना है और सेंड करना है। जैसे कि हम यहाँ पर पर्सनल लोन लेना चाहते हो तो यहाँ पर ये दो नंबर पर है, तो हम यहाँ पर दो नंबर टाइप करेंगे और सेंड करेंगे। तो जैसे दोस्तों हम दो नंबर टाइप करके सेंड करते हैं तो नीचे यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे फिर से ऑप्शन आ जाएंगे, जिसमें अगर आप लोन लेना चाहते हो तो नीचे यहाँ पर आपको आठ ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें बताया गया है कि आप पर्सनल लोन यहाँ से लेना चाहते हो, बिजनेस लोन लेना चाहते हो, होम लोन लेना चाहते हो या इनमें से जो भी लोन लेना चाहते हो वो नंबर यहाँ पर आपको टाइप करना है और सेंड करना है। जैसे कि अगर आप यहाँ से पर्सनल लोन लेना चाहते हो तो यहाँ पर आपको एक टाइप करना है और सेंड करना है। तो आपको पैन कार्ड की डिटेल पूछी जाएगी, जिसमें आपको अपना पैन कार्ड नंबर एंटर करना है और सेंड करना है। उसके बाद आपकी एलिजिबिलिटी चेक होगी, यानी कि आपका सिबिल स्कोर चेक होगा। अगर आप यहाँ पर एलिजिबल हो गए तो आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा के लोन ले सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से आप tata capital से व्हाट्सएप के थ्रू भी लोन ले सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर आपने कोई भी गलत नंबर एंटर करके सेंड कर दिया हो और आप फिर से पहले वाले स्टेप में जाना चाहते हो तो यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है कि यहाँ पर आपको होम टाइप करके सेंड करना है, तो आप फर्स्ट वाले पेज में पहुंच जाओगे। जैसे कि यहाँ पर हम होम टाइप करते हैं और सेंड करते हैं तो हमारे सामने फर्स्ट वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप tata capital से पर्सनल लोन ले सकते हो। दोस्तों मैं यहाँ पर अभी लोन लेना नहीं चाहता, इसलिए मैं अभी अप्लाई करके तो नहीं दिखा सकता आपको, लेकिन दोस्तों आप इस तरीके से यहाँ से पर्सनल लोन ले सकते हो। एक बहुत ही ट्रस्टेड कंपनी है और बहुत ही कम इंटरेस्ट में यहाँ से आपको लोन मिल जाती है। अगर आप एलिजिबल हो गए तो आपको अवश्य यहाँ से लोन मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए हो तो लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड।